दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Income Tax डिपार्टमेंट द्वारा एक नया ई कैंपेन जारी कर दिया गया है। दोस्तों, इस ई कैंपेन के थ्रू Income Tax डिपार्टमेंट द्वारा जो भी टैक्स पेयर है, जो भी एंटिटी है, जो एडवांस टैक्स पे कर रही है फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस और असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस के लिए पंद्रह मार्च से पहले पहले आपको एडवांस टैक्स पे करना होता है। ऐसे टैक्स पेयर, ऐसी एंटिटी जिन्होंने ऑलरेडी एडवांस टैक्स पे कर दिया है, लेकिन जो उन्होंने एडवांस टैक्स पे किया है वो उनके सिग्निफिकेंट फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन से मैच नहीं हो रहे, यानी उन्होंने कम एडवांस टैक्स पे किया जबकि उनके एआईएस या फिर कंप्लायंस पोर्टल के अंदर उनके सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन दिख रहे हैं जो उस एडवांस टैक्स के मुकाबले डिफरेंस है। इस वजह से Income Tax डिपार्टमेंट द्वारा एक नया advance tax e campaign significant transaction for assessment year चौबीस पच्चीस का जारी कर दिया गया है, जो सभी टैक्स पेयर को ईमेल के थ्रू या फिर एसएमएस के थ्रू भेजा जा रहा है और उनसे कहा जा रहा है कि आप अपना एडवांस टैक्स जो है वो करेक्टली डिपॉजिट कर दें पंद्रह मार्च से पहले पहले। दोस्तों, एआईएस के अंदर जाकर आप उन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को चेक कर सकते हैं या फिर Income Tax पोर्टल पर जाकर, कंप्लायंस पोर्टल पर जाकर आप ई कैंपेन करके टैब दिया है उसमें भी जाकर उन ट्रांजैक्शन को चेक कर सकते हैं, जिससे आप अपना एडवांस टैक्स करेक्टली रिपोर्ट कर पाएंगे। तो ये e campaign Income Tax department द्वारा जारी किया गया है फॉर एडवांस टैक्स पेयर्स के लिए। दोस्तों, आइए आज के इस वीडियो के अंदर हम जानते हैं कौन से कौन से ऐसे सिग्निफिकेंट इस पे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है जिसके बारे में Income Tax डिपार्टमेंट द्वारा सोर्सेस से इनको बताया जा रहा है Income Tax डिपार्टमेंट को, और ये आपके एआईएस के अंदर रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। तो कौन से कौन से ऐसे ट्रांजैक्शन है जो हमें ध्यान रखने हैं और अगर हमारे ई कैंपेन में दिखाई दे रहे हैं या एआईएस में दिखाई दे रहे हैं तो उसके रिलेटेड अगर कोई एडवांस टैक्स बन रहा है तो उसे हमें जमा कर देना चाहिए। पंद्रह तारीख पंद्रह मार्च दो हजार चौबीस आखिरी डेट है फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस के एडवांस टैक्स की पेमेंट के लिए। आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को और जानते हैं सिग्निफिकेंट एक फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के बारे में। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग हमारे वीडियो रेगुलरली मिलते रहे। आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को बिना देरी करते हुए। तो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को। सबसे पहले ये जानते हैं सिग्निफिकेंट फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के बारे में। तो दोस्तों, सेविंग अकाउंट अगर आपका है, करंट अकाउंट अगर आपने रखा है या फिर फिक्स्ड डिपॉजिट यानी टर्म डिपॉजिट अगर अकाउंट आपका है, तो उस केस में अगर आपने कोई ऐसे ट्रांजैक्शन किए हैं पूरे साल के अंदर, करंट अकाउंट हो गया, सेविंग अकाउंट हो गया या फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट हो गया, तो उस केस में जो भी बैंक है या पोस्ट ऑफिस है जिसके अंदर आपने ये अकाउंट खुलवाए हैं वो आपकी रिपोर्टिंग करते हैं Income Tax डिपार्टमेंट को।
और ये सब ट्रांजैक्शन जो है वो आपके एआईएस के अंदर रिफ्लेक्ट होते हैं। दोस्तों, इसके लिए लिमिट रखी गई है कि कब बैंक या फिर कब पोस्ट ऑफिस जो है वो आपके ट्रांजैक्शन कितनी लिमिट के ऊपर जाने पर रिपोर्टिंग कर देते हैं। तो आइए जानते हैं, सबसे पहले बात करते हैं अगर आपका करंट अकाउंट है किसी भी बैंक के अंदर तो उस केस में अगर आप कैश जमा करते हैं या कैश निकालते हैं, यानी कैश डिपॉजिट करते हैं या कैश विड्रॉ करते हैं, तो उसके लिए सालाना लिमिट दी गई है 50 लाख रुपए। ये 50 लाख रुपए चाहे आप 10-10 लाख रुपए कर कर 50 लाख कर रहे हो या एक बार में ही 50 लाख से ज्यादा का कैश डिपॉजिट या कैश निकाल रहे हो, तो उस केस में Income Tax डिपार्टमेंट को बैंक द्वारा जो है ये इंफॉर्मेशन भेजी जाएगी। यानी बैंक जो है Income Tax डिपार्टमेंट को इंफॉर्मेशन भेज देगा और ये इंफॉर्मेशन आपके एआईएस के अंदर रिफ्लेक्ट होगी कि आपने पूरे साल के अंदर करंट अकाउंट के अंदर 50 लाख रुपए से ज्यादा का ट्रांजैक्शन किया है। दोस्तों, इसमें कुछ बातें और है कि जो भी करंट अकाउंट है जिस बैंक के अंदर आप कर रहे हैं, आपने उस पर्टिकुलर बैंक के अंदर चाहे आपने एक अकाउंट खुलवाया हो, दो अकाउंट खुलवाया या तीन अकाउंट खुलवाया, सभी अकाउंट को मिलाकर 50 लाख की लिमिट देखी जाएगी। ऐसा नहीं है आपने एक अकाउंट खुलवाया है और दो अकाउंट खुलवाया है तो उस केस में आपकी 25-25 लाख अगर लिमिट है तो आपका रिपोर्टिंग नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। अगर एक अकाउंट में आपने 20 लाख किया है, दूसरे अकाउंट में आपने 30 लाख रुपए करे और जो तीसरे अकाउंट में आपने 10 लाख रुपए करे, तो ओवरऑल लिमिट जो है वो देखी जाएगी 50 लाख से ऊपर है, तो उस केस में आपका जो है रिपोर्टिंग कर दी जाएगी। लेकिन इसमें भी एक लूप होल ये है कि ये लिमिट जो है वो पर्टिकुलर बैंक रिलेटेड है। यानी अगर आपने आईसीआईसीआई बैंक के अंदर करंट अकाउंट है, एचडीएफसी बैंक के अंदर करंट अकाउंट है और एक्सिस बैंक के अंदर करंट अकाउंट है और तीनों बैंकों के अंदर 40-40 लाख के अंदर ट्रांजैक्शन किया है, तो उस केस में यहां पर एग्रीगेट नहीं देखा जाएगा। यहां पर पर्टिकुलर बैंक की लिमिट अगर 50 लाख से अंदर देखी जाएगी, जिसके थ्रू आपकी कोई भी रिपोर्टिंग नहीं होगी, तो आप इससे बच सकते हैं। आइए अब बात करते हैं सेविंग बैंक अकाउंट के बारे में। तो सेविंग बैंक अकाउंट है तो उस केस में अगर आप 10 लाख रुपए या उससे ज्यादा का पूरे साल के अंदर ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपका एक अकाउंट हो या एक से ज्यादा अकाउंट क्यों ना हो, वो भी पोस्ट ऑफिस या फिर बैंक के अंदर। तो यहां पर भी पर्टिकुलर पोस्ट ऑफिस और पर्टिकुलर बैंक है, जहां पर आप सिंगल बैंक के अंदर 10 लाख से ज्यादा का ट्रांजैक्शन करेंगे तो वो बैंक आपकी रिपोर्टिंग कर देगी Income Tax डिपार्टमेंट को। दोस्तों, सेविंग अकाउंट के अंदर हमने कैश डिपॉजिट की बात करी है कि कैश डिपॉजिट अगर 10 लाख से ज्यादा करते हैं तो उस केस में आपकी रिपोर्टिंग हो जाएगी। लेकिन अगर आप कैश विड्रॉल करवाते हैं तो उस केस में 20 लाख और 1 करोड़ की लिमिट है जिस पर आपका टीडीएस डिडक्ट होता है। तो बैंक जो है वो आपका टीडीएस सेक्शन 194 एन के तहत डिडक्ट कर लेगी, जिसकी वजह से आपके एआईएस में वो टीडीएस रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, कैश डिपॉजिट 10 लाख से ज्यादा नहीं करना है और कैश विड्रॉ करना चाहते हैं सेविंग बैंक अकाउंट से अंदर तो उस केस में 20 लाख और 1 करोड़ की लिमिट रखी गई है। आइए अब बात करते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट के बारे में, यानी अगर आप टर्म डिपॉजिट करवाते हैं तो उस केस में भी 10 लाख की लिमिट है।
10 लाख से ऊपर अगर आप फिक्स डिपॉजिट करते हैं पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर के अंदर, तो उस केस में चाहे बैंक हो, पोस्ट ऑफिस हो, एनबीएफसी क्यों ना हो या निधि कंपनी के अंदर अगर आप करवा रहे हैं तो आपकी रिपोर्टिंग हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, फिक्स डिपॉजिट अगर आप रिन्यू करवाते हैं, यानी पहले साल की फिक्स डिपॉजिट अगले साल में रिन्यू करते हैं और 10 लाख से ज्यादा है, तो उस केस में कोई भी रिपोर्टिंग नहीं होगी। आइए दोस्तों आ जाते हैं अपने अगले सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन जो है क्रेडिट कार्ड। तो अगर आप क्रेडिट कार्ड के बिल का पेमेंट कर रहे हैं, चाहे एक क्रेडिट कार्ड हो, दो क्रेडिट कार्ड हो या तीन क्रेडिट कार्ड हो, अगर क्रेडिट कार्ड कंपनी आपको क्रेडिट कार्ड इश्यू कर रही है और आप उसका बिल का पेमेंट कर रहे हैं, कैश में कर रहे हैं 1 लाख रुपए से ज्यादा, तो उस केस में वो क्रेडिट कार्ड कंपनी आपकी रिपोर्टिंग Income Tax डिपार्टमेंट को कर देगी, यानी आपके एआईएस के अंदर रिफ्लेक्ट हो सकती है। इसके अलावा अगर कैश के अलावा कोई अदर मोड से करते हैं, 10 लाख रुपए से ज्यादा करते हैं, तो भी आपकी रिपोर्टिंग हो जाएगी। तो ध्यान रखिएगा, क्रेडिट कार्ड कंपनी में अगर आपने एक क्रेडिट कार्ड लिया है या एक से ज्यादा क्रेडिट कार्ड क्यों ना है आपके, तो उस केस में आप 1 लाख रुपए कैश में और अदर मोड में 10 लाख रुपए की लिमिट रखी गई है, इससे ज्यादा करेंगे तो उस केस में आपकी रिपोर्टिंग सीधे सीधे Income Tax डिपार्टमेंट को कर दी जाएगी। दोस्तों आइए अब बात करते हैं, अगर आपने बॉन्ड, डिबेंचर, बायबैक, शेयर्स या म्यूचुअल फंड के अंदर ट्रांजैक्शन किए हैं तो उस केस में आपकी रिपोर्टिंग हो सकती है। पूरे साल के अंदर 10 लाख या उससे ज्यादा एग्रीगेट 10 लाख रुपए दिए गए, यानी 2-2 लाख कर कर 10 लाख से ज्यादा ट्रांजैक्शन कर रहे हैं या एक बार में ही 10 लाख से ज्यादा का अगर ट्रांजैक्शन किया है तो उस केस में पूरे साल के अंदर अगर आप ऐसा करते हैं तो जो भी इशूइंग कंपनी है, चाहे वो म्यूचुअल फंड इशू कर रही है, बाईबैक इशू कर रही है, शेयर्स, बॉन्ड या डिबेंचर इशू कर रही है, वो आपकी Income Tax डिपार्टमेंट को रिपोर्टिंग कर सकती है। तो ध्यान रखिएगा, 10 लाख से ज्यादा का ट्रांजैक्शन आपको नहीं करना। अगर 10 लाख से ज्यादा करेंगे तो उस केस में आपके एआईएस के अंदर वो ट्रांजैक्शन रिफ्लेक्ट होंगे, जिसकी वजह से आपको ये ई कैंपेन नोटिस जो है वो आ सकती है। तो आइए अब बात करते हैं अपने अगले फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के बारे में।
दोस्तों अगर आप फॉरेन करेंसी बेचते हैं तो उस केस में 10 लाख रुपए से ज्यादा पूरे साल के अंदर अगर आपने बेची है तो उस केस में आपकी रिपोर्टिंग की जा सकती है। या फिर अगर आप कोई प्रॉपर्टी परचेज या सेल करते हैं जिसकी वैल्यू 30 लाख रुपए से ज्यादा है पूरे साल के अंदर, तो उस केस में जो रजिस्ट्रार है वो आपकी रिपोर्टिंग Income Tax डिपार्टमेंट को कर सकता है। इसके अलावा अगर आपने 2 लाख रुपए से ज्यादा कैश का पेमेंट किया है कोई भी गुड्स और सर्विस लेने के लिए, तो उस केस में सेक्शन 44 ए बी के तहत जो ऑडिट लायबल पर्सन है जिसको आप पेमेंट कर रहे हैं, वो रिपोर्टिंग आपके Income Tax डिपार्टमेंट को कर सकता है कि 2 लाख से ज्यादा का आपने कैश में पेमेंट किया है उस गुड्स और सर्विस को लेने के लिए। तो दोस्तों ये सभी ट्रांजैक्शन जो है वो सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन माने जाते हैं और इन ट्रांजैक्शन की जो रिपोर्टिंग है वो Income Tax डिपार्टमेंट को की जाती है। Income Tax डिपार्टमेंट द्वारा इन ट्रांजैक्शन को देखा जाता है कि क्या ये ट्रांजैक्शन आपके Income Tax रिटर्न से मैच करते हैं या नहीं करते हैं, या फिर आपने जो एडवांस टैक्स पेमेंट किया है क्या उससे कम किया है या ज्यादा किया है। इन ट्रांजैक्शन को देखने के बाद आपको जो है ईमेल और मैसेज भेजा जा रहा है for advance tax e campaign के थ्रू। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है कि इन सभी ट्रांजैक्शन के बारे में आपकी नॉलेज हो, कितनी लिमिट, क्या लिमिट है, और ये एआईएस में जाकर आप चेक कर सकते हैं, आप कंप्लायंस पोर्टल पर भी जाकर चेक कर सकते हैं कौन से कौन से ट्रांजैक्शन के रिलेटेड आपको जो है नोटिस
भेजी जा रही है, यानी ईमेल जो है, कंफर्मेशन ईमेल जो है वो भेजा जा रहा है ताकि आप एडवांस टैक्स जो है वो प्रॉपरली करेक्टली डिपॉजिट कर पाए फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस असेसमेंट ईयर चौबीस से पच्चीस के लिए। तो दोस्तों आज का वीडियो यही खत्म करते हैं। इसके अलावा अगर आपके कोई डाउट है, क्वेरी है तो नीचे कमेंट करके आप हमें पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ना भूलें। आज का वीडियो ये समाप्त करते हैं। धन्यवाद।